दोस्तों, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के बटन को दबाएं मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त लकी गुजराल और आज फिर एक वीडियो के साथ आप लोगों के बीच में। आज भी हम कल की तरह ही, कल बस कल और आज में फ़र्क इतना है कि कल साठ प्रश्न थे, आज पचास प्रश्न होंगे। दोस्तों आज हम पचास प्रश्न हल करेंगे और अभी तक मैंने जैसे आप लोगों को बताया था कि जैसे आपको सोच रहे थे कि बहुत सरल सरल इजी इजी प्रश्न है, लेकिन मैं कह रहा था कि जैसे जैसे हम सरल करेंगे वैसे वैसे हम हार्ड भी करते जाएंगे, वेरी हार्ड भी करेंगे। तो कुछ आज इतना तो मैं बता दूं कि आज के जो प्रश्न हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, कारण कि उनमें से आप करके देखना आपका कितना स्कोर होता है, आपको पता चल जाएगा कि वाकई में हमारी कितनी अच्छी तैयारी है या हमें कितना और तैयारी करनी है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर मैं आपका दोस्त लकी गुजराल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लकी गुजर LuckyPayal Gujaral के नाम से। अगर दोस्तों मेरे चैनल पे आप नए हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि मेरे मिलने वाले हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो एक लाइक तो बनता है, एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों हल करते हैं। और कोई किसी प्रश्न पे आपको डाउट हो या कुछ और किसी भी चीज़ का बारे में आप पूछना चाहते हैं या अपना कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करें। तो चलिए करते हैं आज का प्रश्न पत्र हल। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे। तो पहला प्रश्न है, षड्ज ग्रामिक पंचम और मध्य मध्यम ग्रामिक पंचम के बीच एक श्रुति अंतर को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन आपके लिए है सारणा, दूसरा है लीमा, तीसरा प्रमाण श्रुति और चौथा है अंतर। तो दोस्तों आपने सोच ही लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर बताइए दोस्तों। तो चलिए बताते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा तीसरा प्रमाण श्रुति। दोस्तों अगला प्रश्न है, उस्ताद अलाउद्दीन खान ने मेहर बैंड की स्थापना कब की थी?
इसका पहला आंसर है, पहला ऑप्शन है 1917 में, दूसरा है 1925 में, तीसरा है 1918 में और चौथा है 1921 में। तो दोस्तों आपने पहचान ही लिया होगा। अगर आपको लगता है कि मैं थोड़ा जल्दी बोल रहा हूँ, आपको सोचने का समय कम दे रहा हूँ, तो आप वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं और सोच करके फिर आंसर दे सकते हैं। तो दोस्तों आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा तीसरा वाला 1918 में। अगला प्रश्न है दोस्तों, कर्नाटक संगीत के पितामह किसे माना जाता है? पहला पुरंदरदास, दूसरा श्यामा शास्त्री, तीसरा त्यागराज, चौथा है मुथुस्वामी। तो दोस्तों आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा पहला ही पुरंदरदास। ये तीनों जो हैं ये त्रिदेव या त्रिमूर्ति के नाम से जाने जाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, कर्नाटक संगीत, कर्नाटक त्रिपुट ताल के चिन्ह हैं, कौन सा होगा? एक एक जीरो जीरो या फिर दूसरा है एक जीरो जीरो एक जीरो एक एक, तीसरा है एक जीरो एक यू जीरो, दूसरा है अंतिम और चौथा है एक जीरो जीरो। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा चौथा, त्रिपुट ताल के चिन्ह होंगे वन डबल जीरो। अगला प्रश्न है दोस्तों, कर्नाटक संगीत के अंतर्गंधार व काकलीन निषाद का हिंदुस्तानी संगीत में क्या नाम है? बताइए दोस्तों, कर्नाटक संगीत के अंतर्गंधार व काकलीन निषाद का हिंदुस्तानी संगीत में क्या नाम है या किस नाम से जाना जाता है? तो पहला है कोमल गैनी, दूसरा है शुद्ध गैनी, तीसरा है कोमल रेत है और चौथा है शुद्ध रेत है। तो बताइए दोस्तों, तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ही शुद्ध गैनी। अगला प्रश्न है दोस्तों, इमदाद खानी बाज से संबंधित कलाकार हैं, बताइए। उस्ताद इनायत खां, पंडित रविशंकर, अब्दुल हल जाफर या पंडित बलराम पाठक। बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा पहला ही उस्ताद इनायत खां, इमदाद खानी बाज के परवर्त बाज से संबंधित कलाकार। अगला प्रश्न दोस्तों, घटम वाद्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं विकु विनायक राम, बालकृष्ण मुरली कृष्णन, पाल घाट मणि अय्यर या टी एन रान टी एन कृष्णन। बताइए दोस्तों।
तो आपने सोच लिया होगा, इसका सही आंसर होगा पहला ही, विक्कू विनायक राम। अगला प्रश्न है, आधुनिक ऑर्केस्ट्रा का जनक किसे माना जाता है? बीथोवेन को, दूसरा हाइजन को, तीसरा मोजार्ट को, चौथा बाख को। बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा, फिर भी सोच लीजिए, आप पोज करके भी सोच सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने, आप लोगों का भी ज़्यादा समय ना लगे। हो सकता है ज़्यादा लंबा वीडियो देख करके, टाइमिंग देख करके भी आप लोग ज़्यादा नहीं देख पाते। तो इसका सही आंसर होगा हाइज हाइजन, दूसरा वाला। अगला प्रश्न दोस्तों, विपंची वीणा में कितने तार होते हैं? सात, बारह, नौ या बाईस? बताइए दोस्तों। तो इसका तो आपने आंसर सोच लिया होगा, फिर भी आप सोच लीजिए। तो इसका सही आंसर पहला ही होगा, ओ सॉरी तीसरा होगा नौ। नौ तार विपंची वीणा में नौ तार होते हैं, या नौ तार की वीणा जो है वो विपंची वीणा कहलाती है। वैदिक काल में गज का दूसरा नाम क्या था? कौन, मिजराफ, जवा या ईशिका? तो दोस्तों आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा ईशिका। अगला प्रश्न है, सारंगदेव सारंगदेव ने सारणा में कितने तारों की वीणा का प्रयोग किया था? बारह, उनतीस, सात या बाईस? तो आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा चौथा, बाईस तारों की। अगला प्रश्न दोस्तों, हाफिज हाफिज अली खां की परंपरा में वाद्य है? सितार, वीणा, सरोद या सुरबहार? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा सरोद वीणा। वैसे देखा जाए तो अमजद अली खां या ऐसे जिस जिनके ऐसा कुछ अली नाम लग रहा है, अधिकतर देखा जाए तो सरोद के जो जितने भी जो हैं वो अधिकतर अली नाम से ही शुरू होते हैं, या उनका टाइटल अधिकतर अली ही होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, वीणा पर सर्वप्रथम पर्दे किसने स्थापित किए थे? सारंगदेव ने, नारद ने, अहोबल ने या मतंग ने? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर, तो इसका सही आंसर होगा चौथा ही मतंग। अगला प्रश्न दोस्तों, नाट्यशास्त्र में सात शुद्ध स्वरों के अतिरिक्त कितने स्वरों का उल्लेख मिलता है? बताइए दोस्तों। पाँच, दो, सात या उनतीस?
बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा। ये ये प्रश्न पहले के जो वीडियोज़ हैं उनमें भी आया है। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे जो पिछले वाले वीडियो देख नहीं देखे हैं तो एक बार देख लीजिए प्लेलिस्ट में जा कर के, उनसे भी आपकी तैयारी में बहुत आपको हेल्प मिलेगी। अगला प्रश्न दोस्तों, कर्नाटक संगीत का ताल वाद्य है चेड़ा, नादस्वरम, गोट्टू वाद्यम या खोल? बताइए दोस्तों। तो आपने पहचान नहीं होगा, तो इसका सही आंसर होगा चेड़ा। अगला प्रश्न है, अभिनव गुप्त का रस संबंधित मत क्या कहलाता है? मुक्तिवाद, उत्पत्तिवाद, अभिव्यक्तिवाद या अनुकृतिवाद? दोस्तों ये प्रश्न पिछले तीनों चारों वीडियो में भी आया है, तो ये बार बार रिपीट हो रहा है, ये मान लीजिए, और आगे भी आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, तो इसको थोड़ा देख लीजिए। तो इसका सही आंसर अगर पहले वाले वीडियो देखें तो आपको तुरंत आ गया होगा, फिर भी अगर नए हैं तो आपके लिए आंसर बता देता हूँ। इसका तीसरा ही आंसर इसका सही है, अभिव्यक्तिवाद। अगला प्रश्न है, इनमें से तरंग का प्रकार है अनुवाद, अंतराल, अवलोकन या अनुद्रिय? तो आपने सोच लिया होगा सही आंसर, नहीं सोचा है तो सोच लीजिए। तो इसका सही आंसर होगा चौथा, अनुद्रेय। अगला प्रश्न है दोस्तों, थाट में शुद्ध मध्यम के कितने चक्र हैं? बहत्तर जो थाट थे, बहत्तर थाट में शुद्ध मध्यम के कितने चक्र हैं? छः, छत्तीस, बारह या दो? तो पिछले वाले में पूछा गया था कि बहत्तर थाट में से या वेंकटमुखी के थाटों में मध्यम को कितनी बार उपयोग किया गया है या मध्यम का उपयोग कितने कितने मेलों में किया गया है। तो उसका आंसर तो आप लोगों ने देख लिया होगा, इसमें छत्तीस था। इसके अंदर क्या होगा आप बताइए। तो दोस्तों इसका सही आंसर पहला ही है, छः। छः चक्कर थे तो छः चक्कर को छः से गुना करने पे छः छः छत्तीस होते हैं, तो इस प्रकार से छत्तीस हुए थे, तो इसमें छः होंगे दोस्तों। दोस्तों अगला है, अहोबल ने वीणा के तार पर शुद्ध धैवत प्राप्त करने का क्या आधार बताया? षड्ज मध्यम भाव, षड्ज षड्जांतर संवाद, षड्ज पंचम भाव या षड्ज निषाद? बताइए दोस्तों। तो आपने इसका सही आंसर सोच लिया होगा, इसका सही आंसर दूसरा वाला होगा, षड्जांतर। अगला प्रश्न है दोस्तों, रामचंद्र रामचंद्र नंदन के रचनाकार कौन है? पंडित रविशंकर, उस्ताद विलायत खां, उस्ताद अली अकबर खां या उस्ताद अलाउद्दीन खां? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा तीसरा।
दोस्तों बहुत छोटे छोटे लिखे हुए हैं तो इसलिए थोड़ा सा हो नहीं पाता है। अगर ऊपर नीचे कहीं लगे तो इसका तीसरा आंसर सही होगा, ध्यान रखें तीसरा वाला, उस्ताद अली अकबर खां। अगला प्रश्न दोस्तों, संचारी भाविक संचारी भावों के सही क्रम को चिन्हित कीजिए। निर्विद निर्वेद, ग्लानि, आवेग, चिंता, या सात्विक, वाचिक, अंगिक, आहार्य, या श्रृंगार, करुण, वीर, भयानक, विस्मय, जुगुप्सा, अद्भुत, उन्माद। बताइए दोस्तों, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर पहला ही है, निर्वेद, ग्लानि, आवेग, चिंता। अगला प्रश्न है, षड्ज मध्यम भाव का गुणोत्तर कितना है? पाँच बटावा चार, तीन बटावा दो, सोलह बटावा पंद्रह या चार बटावा तीन। बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा चार बटावा तीन। अगला प्रश्न है, दिल्ली घराने के उस्ताद बुंदू खां किस वाद्य के लिए प्रसिद्ध हैं? सरोद, सितार, सुरबहार या सारंगी। बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा सारंगी। अगला प्रश्न दोस्तों, दी गए दिए गए विकल्पों में पाश्चात्य संगीत के कॉर्ड के समान है ट्राइड्स, ओबो, स्लेटा या कंटेटा केंटेटा। बताइए दोस्तों, तो इसका सही आंसर आपने सोच लिया होगा या फिर आप पोज करके सोच लीजिए। इसका सही आंसर होगा पहला ही, ट्राइटेटा। अगला प्रश्न दोस्तों, स्वर आवृत्ति कम होने से तारता बढ़ेगी, घटेगी, स्थिर रहेगी या अस्थिर रहेगी? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा, घटेगी। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वस्थान नियम के अनुसार अंश स्वर से चौथे स्वर को क्या कहते हैं? स्वस्थान नियम के अनुसार अंश स्वर से चौथे स्वर को क्या कहते हैं? अस्थाई, द्विअर्ध, अर्धस्थित या द्विगुण। बताइए दोस्तों। आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा।
दोस्तों जो भी दोस्त जो RPSC FIRST GREAD की तैयारी कर रहा है या NET JRF की कर रहा है या KVS नवोदय विद्यालय या किसी भी प्रकार के म्यूज़िक से रिलेटेड जॉब के लिए या EXAM की तैयारी कर रहा है, तो वो अगर उनको नोट्स चाहिए या अच्छे से तैयारी करना चाहें तो आप मेरे दिए हुए नंबर पे मेरे वीडियो जो पिछले वाले वीडियो हैं उनके जो ऊपर फ्लैक्स जो आ रहा है, बैनर आ रहा है, उस पर भी मेरा वो दिया हुआ है, तो आप वहाँ से मेरे नंबर लेकर के या पिछले वाले वीडियो मैंने मेरे व्हाट्सअप नंबर दिए हैं, आप चाहें तो उस ग्रुप में ऐड हो सकते हैं और अच्छे से तैयारी के लिए आप नोट्स या मेरे आने वाले हर वीडियो के बारे में जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, शांत रस, शांत रस का स्थायी भाव क्या है? त्रिवेद, रति, वीर या करुण? बताइए दोस्तों। तो आपने इसको सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा निर्वेद, पहला ही। आलंबन और उद्दीपन किसके भेद हैं? विभाव के, अनुभाव के, भाव के या संचारी के? बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा पहला ही, विभाव के। अगला प्रश्न दोस्तों, वैदिक संगीत में साम की भक्ति कौन सी है? उदात्त, अनुदात्त, उद्दित, उद्गीत, प्रतिहार या मंद्र, अतिस्वार या आर्चिक, अनार्चिक? बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा, उद्गीत प्रतिहार। अगला प्रश्न दोस्तों, किस स्वर की आंदोलन संख्या पाश्चात्य व भारतीय संगीत में भिन्न है? पहला है रे, दूसरा प, चौथा, तीसरा ग और चौथा है ध। तो बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा। वैसे तो दोस्तों सभी जो इसके ऑप्शन है उन पे डाउट है, लेकिन सबसे नज़दीक अगर देखा जाए तो इसमें चौथा है जो ध वाला है, इसका सही आंसर ये होना चाहिए। मैं मतलब संभावित बता रहा हूँ, इसके लिए मैं श्योर नहीं हूँ कि ये आंसर सही है, लेकिन संभावित यही है कि ये होगा, क्योंकि पाश्चात्य संगीत के अंदर जो है 405 होता है इसका आंदोलन संख्या जो, और उत्तरी संगीत के अंदर 400 होता है। तो ये इन दोनों में डिफरेंट है दोस्तों। तो हो सकता है कि कोई भी हो सकता, इनमें डाउट है, लेकिन मैं जो जहाँ तक हूँ, मैं संभावित जो इसका आंसर है वो इसका धैवत ही सबसे नज़दीक वाला है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इको क्या होता है? ध्वनि का परावर्तन, ध्वनि का अनुरणन, ध्वनि का आवर्तन या ध्वनि का व्यक्तिकरण? बताइए दोस्तों। तो इसका दूसरा ही आंसर सही है, ध्वनि का अनुरणन, अनुरणन। अगला प्रश्न है, पंचरत्न कृति के रचनाकार कौन है? एम एस सुब्बलक्ष्मी, मुथुस्वामी, त्यागराज श्यामा शास्त्री या श्यामा शास्त्री? बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा, त्यागराज और श्यामा शास्त्री। कर्नाटकी पंचवाद्यम में सुशिर वाद्य कौन सा है? कोम्बू, तिमिला, इडिका या इल्थम? बताइए दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा पहला ही, कोम्बू। निम्नलिखित वाद्य वादकों में सर्वप्रथम पद्मश्री व संगीत नाटक अकादमी अवार्ड किसे मिला? अलाउद्दीन खां, हाफिज अली खां या अली अकबर खां या राधिका मोहन? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर पहला ही है, अलाउद्दीन खां। अगला प्रश्न दोस्तों, शारंगदेव ने शारंगदेव ने संगीत रत्नाकर में कितने रागों का उल्लेख किया है? चार सौ चौरासी, दो सौ चौसठ, पिछहत्तर या दो सौ? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा। तो इसका दूसरा सही आंसर इसका दूसरा ही है, दो सौ चौसठ। अगला प्रश्न दोस्तों, महारी का किस नृत्य से नृत्य शैली से संबंध है? महारी का किस नृत्य शैली से संबंध है? भरतनाट्यम, कथक, मणिपुरी या ओडिसी? तो आपने दोस्तों पहचान लिया होगा। तो इसका सही आंसर होगा ओडिसी। ओडिसी नृत्य से संबंधित महारी का संबंध है। तंत्रिक तंत्रकारी में गायन अंग का समावेश किसके वादन में था? शरण रानी, एम राजन, विलायत खां या अली अकबर खां? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा विलायत खां।
अगला प्रश्न है, गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो ये तो आप सबको आता ही होगा। पहला मुंबई में उन्नीस सौ दस में, दूसरा कराची में उन्नीस सौ चौदह में, कोलकाता में उन्नीस सौ इक्कीस में या चौथा लाहौर में उन्नीस सौ एक में। तो आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर यही है, लाहौर उन्नीस सौ एक में। निम्न में निम्न में से भिन्न को छांटिए, अनुनाद, अनुरणन, आवर्ती या अनुपल्लवी। तो आपने पहचान लिया होगा देखते ही, तो इसका सही आंसर दोस्तों अनुपल्लवी होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, क्रमशः भैरवी, पूर्वी, खमाज थाट के समान दक्षिण में समूह मेल समूह है। पहला मुखारी, नट भैरवी, गमनप्रिय या खरहर प्रिया। बताइए दोस्तों। या दूसरा है खरहर प्रिया, हनुमंतोड़ी, हरिकाम्बोजी या हनुमंतोड़ी। अगला है हनुमंतोड़ी, कामवर्धनी या हरिकाम्बोजी। और अगला प्रश्न, अगला है अंतिम है नट भैरवी, गमन प्रिय या शंकराभरण। बताइए दोस्तों। तो आपने पहचान लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ही, हनुमंतोड़ी। जो हनुमंतोड़ी भैरवी को कर्नाटक संगीत में हनुमंतोड़ी कहते हैं, और भैरवी जो राग होता है उसको कर्नाटक संगीत में तोड़ी कहा जाता है। कामवर्धनी पूर्वी थाट को कहते हैं और हरिकाम्बोजी खमाज थाट को कहते हैं। और दोस्तों अगला प्रश्न है, एक थाट से अधिकतम कितने राग बनाए जा सकते हैं? सात सौ चौरासी, चार सौ चौरासी, नौ सौ चौरासी या छह सौ चौरासी। बताइए दोस्तों। तो आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर दूसरा ही है, चार सौ चौरासी। अगला प्रश्न है दोस्तों, द्वितंत्री वीणा है किन्नरी, नकुल, चित्रा या घोषवती। बताइए दोस्तों। तो आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर होगा दूसरा, नकुल। अगला प्रश्न है दोस्तों, संगीत रत्नाकर में वाद्य वृंद के भेद बताए गए हैं। तत् अवनद नाट्य, दूसरा तत् वितत घन, तीसरा उत्तम मध्यम अधम और चौथा है लघु गुरु प्लूत। बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर।
तो इसका सही आंसर होगा तीसरा वाला, उत्तम, मध्यम और अधम। अगला प्रश्न दोस्तों, भारतीय ऑर्केस्ट्रा के विभिन्न भारतीय ऑर्केस्ट्रा के विकास में निम्नलिखित में से किसका योगदान नहीं है? अलाउद्दीन खां, माखनलाल चतुर्वेदी, तिमिरवरन या विष्णुदास सिराली। भारतीय ऑर्केस्ट्रा के विकास में या डेवलपमेंट में निम्नलिखित में से किसका योगदान नहीं है? मैं बार बार बोल रहा हूँ कि है और नहीं है में पूरा प्रश्न का आंसर चेंज हो जाता है, तो इसलिए इसको ध्यान से करें दोस्तों। तो इसका सही आंसर आपने सोच लिया होगा, तो इसका सही आंसर है माखनलाल चतुर्वेदी। दोस्तों अगला प्रश्न है, दक्षिण दक्षिण भारतीय ताल पद्धति में खंड जाति की एक ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? आठ, पाँच, नौ या सात? बताइए दोस्तों, आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा पाँच। अगला प्रश्न दोस्तों, पहली व अंतिम श्रुति का नाम बताइए। प्रीति रौद्री, रम्या उग्रा, तीव्रा शोभनी या दयावती मंदा। तो दोस्तों ये भी है कि आप जितनी श्रुतियां हैं उनका तो आपको पूरा नाम याद रखना ही होगा। क्रम वाइज रखेंगे तो आपको बहुत सारे प्रश्न हल करने में आपको मदद मिलेगी। जैसे यही प्रश्न है, अगर आपको श्रुतियाँ याद हैं, सभी श्रुतियों के नाम याद हैं, तो आसानी से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा तीसरा, तीव्रा और शोभिनी। अगला प्रश्न दोस्तों, इनमें से कौन सा स्वर समूह भातखंडे के दस थाट में नहीं है? पहला है सारे ग म प ध नि सा, दूसरा है जो भैरव थाट के स्वर हैं सारे ग म, इसमें रे और ध कोमल है, बाकी सभी स्वर शुद्ध हैं। अगला जो प्रश्न ऑप्शन है उसमें ग ग ध्वनि कोमल है, बाकी सभी स्वर शुद्ध है। और अंतिम जो है उसमें रे ग ध्वनि कोमल है और तीव्र मध्यम है। तो बताइए दोस्तों इनमें से कौन सा ऐसा है जो इन भातखंडे जी के दस थाटों के अंदर नहीं आता है? तो आपने पहचान लिया होगा, तो इसका सही आंसर ये चौथा ही है, क्योंकि दोस्तों ऐसा इन स्वरों का भारतीय उत्तर भारतीय संगीत में या भातखंडे जी के दस थाटों में से किसी में भी ऐसे स्वर नहीं लगे हैं।
ऊपर वाले सभी स्वर बिलावल का है, पहला पहला जो ऑप्शन है वो बिलावल का है, दूसरा जो है मारवा का है, तीसरा जो है आसावरी का है, और ये चौथा जो किसी का भी नहीं है, इसलिए सही आंसर इसका यही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों, चित्रा वीणा का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है किसे मिलता है? वृद्धदेशी में, संगीत रत्नाकर में, संगीत पारिजात में या नाट्यशास्त्र में? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा नाट्यशास्त्र में। अगला प्रश्न दोस्तों, मणिपुरी नृत्य में किस अवनद्ध वाद्य की संगत होती है? तबला, पुंग, ढोलक या मादल? बताइए दोस्तों। तो आपने सोच लिया होगा इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर होगा मादल। तो दोस्तों आज ये पचास प्रश्न थे हमारे पास। कल फिर हम ऐसे ही इसके आगे के पचास प्रश्नों को लेकर के आएंगे। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि आपको मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों अगर किसी भी प्रकार की आप जानकारी चाहते हैं या कोई सजेशन देना चाहते हैं तो ये मेरे नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है छियानवे चौरानवे छः सौ तिरानवे चार सौ तिरानवे। तो आप इस पे भी मुझे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो दोस्तों आज बस इतना ही, कल फिर एक नए वीडियो के साथ हम आप लोगों के साथ मुखातिब होंगे और हम मिल कर के प्रश्न पत्र हल करेंगे। तो दोस्तों अच्छे से तैयारी करिए। मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बेस्ट ऑफ लक आपके आने वाले EXAM के लिए। धन्यवाद।